Hey guys, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ Veg Spring Roll. चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप मैदा लिया है, एक कप ये है, आधा कप ये। अब मैं इसमें दो चम्मच ऑयल डाल रही हूँ और आधा चम्मच नमक। अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। मैंने इसे अच्छे से मिला लिया यहाँ पर। अब मैं इसमें धीरे-धीरे पानी ऐड करते हुए एक सॉफ्ट सा डो बना लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं हाथ में थोड़ा सा ऑयल लूँगी और इसे अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। अब मैं इसे ढककर 20 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दूँगी। अब मैंने कढ़ाई ली, उसे अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं उसमें तीन चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल के गर्म होते ही मैंने इसमें थोड़ा सा लहसुन डाला है, थोड़ा सा प्याज। प्याज को मैंने इस तरीके से लंबा काटा है, आप इसे छोटा भी काट सकते हैं। और थोड़ा सा अदरक, इसे मिक्स कर लूँगी। यहाँ प्याज को ज़्यादा रेड नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं इसमें अपनी सब्जियाँ डाल रही हूँ, बंद गोभी, गाजर, शिमला मिर्च और बीन्स। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरा मिर्च डाला है। अब इसे अच्छे से मिला लूँगी। आप यहाँ पे अपनी मनपसंद कोई भी सब्जी ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसे मिला लूँगी अच्छे से। यहाँ पर सब्जियों को ज़्यादा गलाना नहीं है, बस उन्हें हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं यहाँ पर दो चम्मच सोया सॉस डाल रही हूँ और एक चम्मच विनेगर। इसे भी मिला लूँगी।
अब मैं यहाँ पे पनीर डाल रही हूँ। पनीर को मैंने इस तरीके से छोटे क्यूब्स में काटा है और इसे अच्छे से मिला लूँगी। आप चाहें तो पनीर ना भी लें। ये देखिए, मैंने अच्छे से इसको मिला लिया है। अब हमारी स्टफिंग एकदम रेडी है। अब मैं डो चेक कर रही हूँ, डो अच्छे से रेस्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पर इक्वल साइज़ की छोटी छोटी लोइयाँ काट लूँगी। ये देखिए, मैंने अपनी सारी बना ली इस तरीके से। अब मैं एक गोंद बनाऊँगी। मैंने तीन चम्मच मैदा लिया है और थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए एक स्मूथ सा बैटर बना लूँगी। ये देखिए, इसको चलाते रहिए। अब मैंने एक पेड़ा लिया पहला, उस पर थोड़ा सा सूखा मैदा डाला और इसकी अब मैं एक छोटी रोटी बना लूँगी। अब मैं इसे साइड में रख दूँगी, इसी तरीके से दूसरी बना लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं इस पर ऑयल लगाऊँगी। इसमें ऑयल अच्छे से लगाना होता है किनारों पर। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सूखा मैदा डालूँगी और दूसरी रोटी से इसको कवर कर लूँगी। अब मैं इसे हल्के हाथों से एक बड़ी पतली रोटी बेलूँगी। इसे पतला बेलना होता है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पे तवे को अच्छे से गर्म कर लिया था। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पर आधा कच्चा आधा पक्का सेकूँगी। इसे रोटी की तरह नहीं सेकना होता, इसे आधा कच्चा आधा पक्का सेकना होता है। ये देखिए इस तरीके से।
मैं आपको एक और रोटी सेक के दिखा रही हूँ, ये देखिए। इसे इस तरीके से सेकना है। मैंने दोनों सेक लिया। अब मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ। ये मेरी पहली वाली तो अपने आप ही खुल रही थी, दूसरी मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ। जिस साइड से खुल रहा हो उसे वहीं से खोलिए। ये वैसे तो ये बहुत ईजिली खुल जाती है, अगर आपने अच्छे से तेल लगाया है तो ये आराम से खुलेगी। ये देखिए कितनी आराम से खुल गई है। इस तरीके से मैंने अपनी चार शीट्स बना ली हैं। अब हमारी स्टफिंग रेडी है, गोंद रेडी है। अब मैं आपको पहला भर के दिखाऊंगी। मैंने शीट पे थोड़ी सी स्टफिंग डाली, एक साइड से फोल्ड किया, दोनों किनारों पे अच्छे से गोंद लगाया, एक साइड से पहले फोल्ड करके उसे चिपका लिया, दूसरी साइड से फोल्ड करके इसे चिपका लिया और अब इसे राउंड करते हुए आगे ले जाइए और अब किनारों पे भी अच्छे से गोंद लगा लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। मैं आपको एक और भर के दिखा रही हूँ। शीट पे मैंने थोड़ी सी स्टफिंग डाली, एक साइड से इसे पकड़ के आगे ले गए, दोनों किनारों पे अच्छे से गोंद लगाया, एक साइड से फोल्ड किया पहले उसे चिपका लिया, दूसरे साइड से फोल्ड करके इसे चिपका लिया। अब राउंड करते हुए इसे आगे ले जाएंगे और किनारे पे भी अच्छे से गोंद लगा लेंगे और फिर इसे चिपका लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। इस तरीके से मैंने अपने सारे बना लिए थे। यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें अपने रोल्स डाल रही हूँ। मैंने एक बार में तीन डाले हैं, आप भी एक बार में तीन से चार ही डालें। अब मैं इसे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लूँगी अलट पलट कर। ये देखिए मैंने इसको पलट दिया है।
ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं, कितना अच्छा कलर आ गया इस पर। अब मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी। ये देखिए, इसी तरीके से मैंने अपने सारे फ्राई कर लिए थे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।